नमस्कार मैं हूँ दिवाब भिहारी निउस में आपका स्वागत है खबरों के ओपने से पहले एक नजर सुर्खियों पर स्टेट स्वेब आइकन मैजली ठाकू ने मदाताओं से मदान की की अपील इस स्कूल में सनी वार को विशेष कारेक्रम आयोजित नहीं करने पर प्रिधाना ध्यापक पर होगी कारवाई लोगसबा चुनाव के बीच रक्सवाल की कारोबारी के घर से 50 लाख कैस हुए बरामत कारा कार संसदिये छेतर से उमें द्वारों को अवंटित हुआ चुनावे चिंद RCB ने CSK को हरा कर प्लेओफ के दिये किया क्वालिफाई इसके साथ ही बढ़ते हैं साम तक की बरी खबरों के और विस्तार से इस स्कूल में सनीवार को विसे इस कारिकरम आयोज़त नहीं करने पर प्रधाना ध्यापक पर होगी कारवाई गोपाल गंज की 400 सरकारे स्कूलों में सुरक्षित सनीवार कारिकरम का आयोज़न देखने को मला इस दोरान आंधी, चक्रवाद, तूफान और ठंका से बच्चाव कैसे किया जाए इस विसे पर सनीवार के दिन बच्चों को जाग रुक किया गया गठत विद्यारे आप्दा प्रवंधन समीती की तरफ से विद्यारे में सुक्षक और छात्रों के बीच मौक ड्रील भी हुआ प्रधाना ध्यापक ने इस कारिकरम की रिपोर्ट विभाग को भेजी आपको बता दे कि सनीवार का दिन सरकारे स्कूल में बैगलिस दे की रूप में मनाया जाता है इस दिन सभी स्कूल अपने यहां सुरक्षित सनीवार समेत अने गत्य विद्याय आउज़त करते हैं यदि कोई प्रधाना ध्यापक ऐसा नहीं करते हैं और कारिक्रम की रिपोर्ट विभाग को नहीं भेजते हैं तो उन पर सक्त कारवाई की जा सकती है स्टेट स्वीब आईकोन मैथली ठाकुर ने मद्दाताओं से मद्दान की की अपील कहा है कि मुझे भी पहली बार मद्दान का अफसर मिल रहा है मैं बहुत गौरवानवित हूं और इसको लेकर उत्साहिद भी हूं मैं मधुबनी में अपना मद्दान करूंगी आप सभी लोग भी अपना मद्दान करे और आज परो सगे समंदी सभी को मद्दान के लिए जागरू करे आमस एक्ट में गिरफतार हुआ पूर्व वार्ड पारसद विजय जहा को गिरफतार कर लिया गया है बता दे कि पूर्व वार्ड पारसद विजय जहा कोठिया अस्थित नीजी स्कूल से आमस मिलने के मामले में नामज़त था अवैत संपती के खिलाफ आएकर टीम द्वारा कोठिया अस्थित नीजी स्कूल में च्छापे मारी की गई थी आयकर द्वारत तीन दिनों से च्छापे मारी की जा रही थी च्छापे मारी समाप्त होते ही पूर्व वार्ट पार्षत को पुलिस के हवाले कर दिया गया मामले को लेकर SSP राकेस कुमार ने पूर्व वार्ट पार्सत की आम सैक्ट में गिरफतारी की पुष्टी कर दी है उन्होंने बताया है कि पूर्व वार्ट पार्सत की पतनी सीमा जहा भी इसमें आरोपित है हालाकि इस मामले में अभी सीमा जहा की गिरफतारी नहीं हुई है जांच की दौरान अन्य साक्षों मिलने के बाद आगे की कारवाई पूरी की जाएगी लोगसभा चुनाव के बीच रक्सौल के कारोबारी के घर से 50 लाख कैस हुए बरामत लोगसभा चुनाव में धनबल के इस्तिमाल को रोका जा सके इसके लिए प्रसासन पूरी तरह से अलर्ट है इसी करी में मोतिहारी में 50 लाख से अधिक कैस बरामत किये गये हैं ये कैस रक्सौल में हुन्डी और मीठा कारोबारी धुरूब सा के घर से बरामत हुए है पुलिस अब इस मामले की छानबीन कर रही है कि आखिर इतने कैस किस काम के लिए रखे गये थे कहीं ये चुनावी उप्योग के लिए तो कैस नहीं थे मामले को लेका धुरूब सा के घर से ये रुपए जब्द करने के बाद पुलिस पूच ताच कर रही है कारोबारी के घर से कैस के अलावे नोट गिन्ने की मसीन भी जब्ट किये गए है मसौरी से दो सराब तसकर हुए गिरफतार एक बार फिर से बिहार पुलिस के सराब तसकरी मामले में बरी सफलता हाथ लगी है मसौरी के सुकठिया गाउं से सराब तसकर 90 लीटर देशी सराब लेकर जा रहे थे जिसकी भनक पुलिस को लगी और इस दोरान आप कारे पुलिस ने दो तसकरों को गिरफतार कर लिया है गिरफतार हुए तसकर में एक मनेर के राम जीचक का रहने वाला विवान और फ्मुकेस कुमार है और दूसरा सापुर थाना के सराय हतिया कंद का रहने वाला अमित कुमार है दोनों ही आरोपियों से पुलिस पूछ ताच कर रही है काराकार संसदिये शेतर से उमधवारों को आवंटित हुआ चुनावी चिन काराकार संसदिये शेतर से मुकाबला काफी रोचक होने वाला है इस सीट पर मुकाबला तरीकोन है होने वाला है उमधवारों को चुनाव चिन भी आवंटित किये जा चुके हैं सिंग को तीन सितारों वाला जहंडा आपको बता दे कि कारा कार्ण से तेरों मिद्वार चुनावी मैदान में है एंडीय और इंडिया गटबंदन प्रत्यासी वो निर्दलियों मिद्वार पवन सिंग के बीच टक्कर का मुकाबला होता दिख रहा है पवन सिंग के चुनावी कैंपेन में लोगों की गजब की भीर देखने को मिल नहीं है भागपा माले ने केकी पाठक के फैसलों को बताया तुगलकी फर्मान बिहार के सरकारे स्कूलों को सुबह सुबह चे बजे से लेकर दोफेर के देर बजे तक खोले रखने पर भागपा माले का बयान सामने आया है भागपा माले राजे सचीब कुनाल ने कहा है कि ये आदेश पूरी तरह से अव्यवहारिक है इसके कारण चात्रों और सिक्षक समुधाय को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है सिक्षा विभाग के अपर मुख्य सची के के पाठ़क इस प्रकार के तुगलकी फैसलों के कारण बदनाम हो चुके हैं सिक्षा व्यभाग में सुधार से ज़्यादा वो परिशानियों के सबक बने हुए हैं फिर सीम नितीस उन पर किसी तरह के कारवाई क्यों नहीं कर रहे हैं ये बहुत ही दुख़द है जदियों के केसी त्यागी ने पार्टी को लेकर लिया बड़ा फैसला लोगसबा चुनाव के भी जदियों के राष्टे प्रवक्त और यूपी के प्रभारी केसी त्यागी ने यूपी की इकाई को भंग कर दिया है उन्होंने बताया है कि निस्क्रेता और अनुसासन हींता के वज़ा से उत्रव प्रदेश पार्टी की इकाई को और विलम प्रभाव से भंग कर दिया गया है केसी त्यागी ने जो पत्र जारी किया है उसके मुदाबिक पूर्प्रदेश अध्याक्ष अनुप सिंग पटेल यूपी इकाई के संयोजक नियुक्त हुए है अवधेश कुमार सिंग और खुसन वाजन सारी पार्टी के सह संयोजक का पद भार संभालेंगे नवगठित कमीटी यूपी चुनाव में अन्डिये के उमदवारों का समर्थन करेगी और चुनावी अभियान में बढ़ चरकर हिस्सेदार बनेगी तेजस्वी और मुकेश सहनी का एक और वीडियो हो रहा हवाईडर चल रहे लोगसवा चुनाव के बीच एक बार फिर से तेजस्वी याद और मुकेश सहनी का वीडियो सामने आया है इस वीडियो में दोनों ही नेता हेलिकॉप्टर में सवार चुनावी जनसवा को लेकर एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं दोनों ही एक दूसरी से चुनावी जनसवा के चर्जा करते नजर आ रहे हैं वीडियो में दोनों बात करें कि एक दिन में हमने साथ जनसवाएं की हैं और अब तक 177 से अधिक जनसवा कर चुके हैं आगे बे कह रहे हैं किस वार इंडिया गढ़बंदन के साथ महिलाएं भी हैं और सभी को महा गढ़बंदन पर भरोसा है हमें अपनी जुनावी घोसना पात्र में जो बाते कहीं है लोगों को उस पर पूरा भरोसा हो रहा है मुसल्मानों के आरक्षन पर बीजेपी नेता सहनवाज हुसेन का बयान मुसल्मानों के आरक्षन को लेकर बीजेपी नेता सहनवाज हुसेन का बयान सामने आया है उन्होंने कहा है कि पीम ही मुसल्मानों के सच्चे हित ऐसी है आगे उन्होंने दावा करते में कहा कि 2024 में दे पारी करना संक्यक समाज बंद करें पटना साही में निर्दली ओमदवार अभधेश प्रसाद का चुनावी चिन स्कूल का बस्ता पटना साही में एक जून को चुनाव होने वाला है यहां से भाजपा के रविसंकर प्रसाद कॉंग्रिस के अंसुल अभिजीत और निर्दली अमिदवार अभधेश प्रसाद पेशे से क्रेटार इंजिनियर है इनका चुनाव चिन स्कूल का बस्ता चाप है और क्रम संक्यात 14 है आपको बता दे कि पटना साही में आखरी चरन में होने वाला है उसके बाद 4 जून को लोगसवा चुनाव का रिजल्ट सामने आ इन तीनों ही सीटों पर साथवे चरन में चुनाव होने वाले है तीनों ही सीट पर भागपा माले के प्रत्यासी अपने प्रतिदवन्दी को टकर दे रहे हैं कारा कार्ट सीट से राजाराम सिंग है जो एन्डिय प्रत्यासी उपिंद्र कुस्वाह को टकर दे रहे हैं हालांकि यहां से मुकाबला तरी कोनिये होने वाला है क्यूंकि फवन्द सिंग भी इस सीट से निर्दली उमिद्वार की रूप में खरे हुए है वहीं आरा लोग जरूर खुलेगा का थाना कांड संख्या 134 दर्ज हुआ है दिली सीम अर्विंद केजडिवाल के पूर्व पीएस पर लगे आरोप पर प्रिता का बयान राजसभा सांसत स्वादी मालिवाल का मामला भी पूरे देश में चर्चाओं में बना हुआ है इस मामले में दिली के मुख्य मंत्री अर् से विभव कुमार को दिले पुलिस ने गिरफदार किया है इसके बाद विभव कुमार के पिता ने कहा है कि वो निर्दोस है और उनके साथ अन्याय हुआ है RCB ने CSK को हरा कर प्लेओफ के लिए किया क्वालिफाई चार टीमें आईपेल 24 के प्लेओफ में सामल हो चुकी है सदनी वार को रॉयल चैलेंजस, बैंगलोर और चनली सुपर किंग्स के बीच, मुकाबले में रॉयल चैलेंजस बैंगलोर ने मुकाबला जीत कर प्ले आफ के लिए क्वालिफाई कर लिया है, अब प्लेओफ में फाइनल हुए टीमों में संडाइजर्स हैदराबाद, राजस्थान डॉयल्स और कॉलकाता नाइक ट्राइडर्स और RCB सामल हो चुकी है आपको बता दे किससे पहले RCB ने अंतिम बार साल 2016 में ही प्लेओफ में अपनी जगा बनाए बीटे दिन हमारे दोरो पूछे के सवाल का आप लोगों में से बहुत चारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कॉमेंट सुक्स अ negócio में लिकर दिया है आने के लिए देखते रहें भी हारी नियूज और साथ ही अगर आप यूटूब से देख रहे हैं तो जाना को लाइक करना और सब्सक्राइब करना अगर आप फेस्बूक से देख रहे हैं तो पेच को फॉलो करना ना भूलें धन्यवाद